अस्सलाम वालेकुम क्लास फोर्थ ईयर। आज हम अपना, आपको पता है कि हम पढ़ रहे थे पॉलीमर्स और इसमें आज हमने पढ़ना है इनऑर्गेनिक पॉलीमर्स हमने शुरू किए हुए थे पढ़ने। आपको पता है कि आपके सिलेबस में दो इनऑर्गेनिक पॉलीमर्स शामिल थे, एक है सिलिकॉन और दूसरा है सिरामिक्स। ठीक है, सिलिकॉन हमने पढ़ लिया था। आज जो हमने पढ़ना है वो है सिरामिक्स। ठीक है, इसको पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि सिरामिक्स है क्या। ठीक है, सिरामिक्स बेसिकली जो आप अपने घरों में लगी हुई टाइल्स देखते हैं ना, फिर इसमें वॉशरूम वगैरह में लगी हुई होती हैं टाइल्स, वो बेसिकली सिरामिक्स की बनी हुई थी। इसके अलावा पाइप्स होते हैं सैनिटरी के लिए जो यूज़ होते हैं, खंभे होते हैं, ये सारी चीज़ें आप अपनी कॉमन लाइफ में देखते हैं जो कि सिरामिक्स की बनी हुई होती हैं। ठीक है, बिल्कुल वैसे जैसे प्लास्टिक ने ऑर्गेनिक पॉलीमर के तौर पे बहुत सारी चीज़ों को रिप्लेस कर दिया। हम प्लास्टिक के चेयर सॉरी वुडन चेयर्स इस्तेमाल करते थे, टेबल्स इस्तेमाल करते थे, हमने उनकी जगह प्लास्टिक इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही जो है वो सिरामिक ने बहुत सारी चीज़ों को रिप्लेस कर दिया है। ठीक है, जो पहले हम इस्तेमाल किया करते थे चीज़ें, उनकी जगह पे सिरामिक्स जो है वो इस्तेमाल होते हैं। इसमें ऐसा कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हो मुश्किल। बाकी इसका जो मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग या ये वो सारा कुछ है वो सिंपल ही है बिल्कुल। आपने इसमें सबसे पहली चीज़ जो याद करनी है वो सिरामिक्स ही है, जैसे हमने सिलिकॉन्स में से आप उसको इंट्रोडक्शन कह लें बेशक। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ जो है वो है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन क्या है इसका? Ceramics are inorganic non metallic solid materials and can be crystalline और non crystalline. Ceramics possess a covalent network structure or ion bonding or a combination of the two. यानी सिर्फ आयनिक बॉन्ड भी हो सकता है, सिर्फ कोवेलेंट भी हो सकता है और मिक्सचर भी हो सकता है, यानी कोई आयनिक बॉन्ड और कोई कोवेलेंट बॉन्ड हो। The important products of ceramic industries are building bricks, tiles, sewer pipes, drain tiles, all kinds of refractory bricks, जो हमने अपनी मेटालर्जिकल और इंडस्ट्रियल में पढ़ी थी ना, रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स जो गर्म हो जाती हैं, ये सारी की सारी, electrical and mechanical porcelain and stoneware, while whiteware, china floor and wall tiles, enamels and carbos and insulators are the some examples of the ceramics. ठीक है, उसके बाद आपकी बुक में जो दिया हुआ ना इंजीनियरिंग सिरामिक्स, ये वही चीज़ है जो मैंने अभी कहा कि हर चीज़ को रिप्लेस कर दिया। इंजीनियरिंग मतलब जो हमारी कंस्ट्रक्शन का है फील्ड, उसमें इसने सारा चेंज कर दिया। इसको आपने ना शॉर्ट क्वेश्चन के लिए याद कर लेना। The ceramic materials which might be used in place of other engineering materials such as metal, wood and plastic are termed as engineering ceramics. These materials withstand high temperature, resist greatest pressure, have superior mechanical properties and can protect against corrosive chemicals. ठीक है, ये हैं सिरामिक्स की प्रॉपर्टीज़। ठीक है, हीट रेजिस्टेंस, जहाँ मेटल इस्तेमाल करते हैं उसको कोरोजन हो जाती है, सिरामिक की कोरोजन नहीं होती है। ठीक है, अब से कुछ अर्सा पहले ना खंबे अभी भी शायद आप लोगों ने जो देखे होंगे, बड़े बड़े जो खंबे हैं वो अभी भी मेटल के ही बने हुए होते हैं। ठीक है, लेकिन जो आबादी वाले हिस्से हैं वहाँ पे अब उनको चेंज कर दिया है सिरामिक से ही। ठीक है, आजकल आपने देखा होगा वो सीमेंट की तरह के बने हुए होते हैं, जो बेसिकली सीमेंट वाले जो मटेरियल है वो सिरामिक्स ही है। ठीक है, इसके बाद इंट्रोडक्शन के बाद आपने बताने हैं इसके रॉ मटेरियल्स। ठीक है जी, बेसिकली आप समझ लें कि मिट्टी और रेत दो चीज़ें हैं जो इसमें इस्तेमाल होती हैं। ठीक है, पहली चीज़ है क्ले, दूसरी चीज़ है सैंड और तीसरी चीज़ है फ्लडस्पार। मतलब मिल एक ही चीज़ है बेसिकली। अगर आप देखते हो तो क्या है, इन सब के अंदर एक ही चीज़ कॉमन है और वो है एस आई ओ टू। ठीक है, जैसे हमने सिलिकॉन में पढ़ी थी ये वाली लिंकेज, ठीक है, सिलिकॉन ऑक्सीजन सिलिकॉन वाली लिंकेज, बेसिकली यही लिंकेज है, ये इन सब में ही कॉमन है एस आई ओ टू। तो क्ले के तौर पे जो चीज़ें हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो क्या है, कैओलिन है जिसके अंदर एल्यूमिनियम मौजूद होता है। उसके बाद है जी मॉन्ट्रोमिलोनेट, मैग्नीशियम और कैल्शियम होता है, इलाइट। ऐसे ही फल्सपार है, इसके अंदर जो है पोटाश फल्सपार है, सोडा है और लाइम है। इसके अंदर A L two O three और एस आई ओ टू मौजूद ही होगा। ठीक है, तो आगे जो तीन इसकी टाइप्स हैं उस हिसाब से पोटाश है तो के टू ओ हो जाएगा एल्यूमिनियम के साथ, सोडा है तो एन ए टू हो जाएगा और तीसरी जो लाइम है उसके साथ सी ए ओ हो जाएगा। ठीक है, मतलब इन तीनों के साथ फिर फर्दर ये आगे यही अटैच होगा। सैंड आपको पता है प्योर एस आई ओ टू जो है लिंकेज हमारी जो है उसी को कहते हैं।
मेन इंग्रेडिएंट ये है, यानी सैंड इसके अंदर ज़्यादा होगी, क्ले कम होगी। आप जैसे मिट्टी के बर्तन बनाते हैं सेम वही वाला प्रोसेस ही, बाकी इसके लिए जो सिरामिक इंडस्ट्री के लिए करना है बाकी सारा प्रोसेस तकरीबन सारा वही है। मट्टी मतलब उसके अंदर मट्टी लेते हैं आप, मट्टी के अंदर पानी डालते हैं, उसको गूंदते हैं और उसकी वो जो पोटर व्हील होता है उसके ऊपर आप चीज़ें बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी यही है, लेकिन ज़ाहिर बात है इसको हम इंडस्ट्रियली इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो फिर उसी हिसाब से ही यूज़ और जो हमारे पास रॉ मटेरियल्स होंगे वो उसी हिसाब से ही ज़्यादा होते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा हम इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐड भी कर सकते हैं। जैसे आपने कलरिंग मटेरियल कलर करना है कोई सिरामिक्स की चीज़ जो है, जैसे टाइल्स हमारी ग्रीन कलर की होती हैं, पिंक कलर की होती हैं, तो वो आपको पता है कि हम उसके लिए ट्रांजिशन मेटल्स इस्तेमाल करते हैं, उनके ऑक्साइड्स इस्तेमाल करते हैं, वो इस्तेमाल कर लेंगे इनके अलावा। लेकिन ये तीन जो हैं ये बेसिक इंग्रेडिएंट है, इनके अलावा चीज़ें ऐड की जा सकती हैं ज़रूरत के मुताबिक। जैसे आपने जहाँ पे ज़रूरत हो वहाँ पे उस तरह की चीज़ जो है वो इस्तेमाल की जा सकती है। लेकिन तीन मेजर जो इसके रॉ मटेरियल्स हैं वो क्ले, सैंड और फेल्सपार ही हैं, ठीक है। इसके बाद है जी इसकी manufacturing. All ceramic products are made by combining various amounts of the raw material such as clay, potter's flint, flint sand ही है, एंड फ्लर्सपार। अब फिक्स क्वांटिटी नहीं है कि आपने इसकी दो एक एक की रेशो रखनी है या दो दो की रेशो या एक एक की रेशो रखनी है। हम जिस चीज़ के लिए इसको बना रहे हैं, जहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके मुताबिक आप उसकी जो रेशो है वो डिफरेंट कर सकते हैं। All these are mixed with water to form a paste called slip. जैसे मैंने अभी कहा कि हम बिल्कुल वैसे जैसा आटा वो गूंथते हैं मट्टी का, वैसा ही पानी डाल के उसकी जो है वो पेस्ट बना लेना है। The slip is passed through the filter press to remove almost all water and moist cake is obtained. जैसे हम फिल्टर पेपर के लिए करते हैं ना कि ऐसे फिल्टर पेपर के अंदर रख के तो फिर हम ऐसे करके उसको प्रेस कर देते हैं। जब आप प्रेस कर देते हैं वो एक ऐसे फ्लैट सी चीज़ बन जाती है। वो फ्लैट सी जो चीज़ है वो है केक, ठीक है। तो यहाँ पे हमने हमने उसका एक्सेस जितना भी वाटर है वो रिमूव करने के लिए उसको प्रेस करना है तो हमारे पास मॉइस्ट केक आ जाएगा। The shape of the article is design by an artist, by potter wheel और बाय डाइंग प्रेसेस। ये तीन मेथड्स हैं इसके कि कोई आर्टिस्ट है उसने ड्रॉ करके दी हुई है कि इस तरह की बनानी है शेप। पोटर व्हील से आपको पता है जैसे सुराही बना सकते हैं, ग्लास बना सकते हैं, प्लेटें बना सकते हैं, ये जो हमारी चाइना डिशेज हैं ये बना सकते हैं, इस तरह की कोई भी चीज़ जो है वो आप बना सकते हैं। और डाई प्रेसिंग होती है जिसको आप कहते हैं ना कि किसी मोल्ड के अंदर रख के उसको आप प्रेस कर देंगे तो वो उसकी शेप उसके ऊपर आ जाती है, ठीक है। इसके अंदर जो है वो बहुत छोटे छोटे प्रिंट्स भी आ जाते हैं डाई प्रेसिंग जो तरीका। ये तीन डिफरेंट तरीके हैं आर्टिकल्स बनाने के।
The articles are now dried in air or chambers through warm air circulation. उसके बाद हमने उनको जो है वो आर्टिकल जो है उनको ड्राई कर लेना है। The dried articles are placed in clay boxes called saggars which are placed in the furnaces and firing kilns called hovel oven so that the article may not come in direct contact of the flame. ठीक है, उसके अंदर रख के उसको बंद करके फिर उसको भट्टी के अंदर डालेंगे ताकि डायरेक्टली उसको हीट जो है वो ना इफेक्ट कर सके। ठीक है, अगर आपने कहीं किसी पोटर व्हील पोटर को देखा है, घड़े बनाने वालों को देखा होगा, तो बिल्कुल सेम वही प्रोसीजर है जो वहाँ पे किया जा रहा होता है। The temperature of the first firing is as low as seven hundred. ये किलन की बात हो रही है जहाँ पे हमने उनको ड्राई करने के बाद जो है वो डाला हुआ है। And then as high as 2000 degree. The objects obtained from the kiln in solid form is called biscuits. In order to make the earth very impressive, to liquid glaze are applied on it. आपने देखा होगा कुछ जो टाइल्स होती हैं वो शाइनी होती हैं, कुछ जो होती है मैट होती हैं, तो उनके ऊपर वो ग्लेजिंग की हुई होती है। Various methods are applied for glazing such as dipping, pouring, spraying, dusting, volatilization. ये क्या है? ग्लेजिंग के तरीके हैं। आप डिप करके निकाल लें, उसके ऊपर पेंट कर दें, पोर कर दें, स्प्रे कर दें। The biscuit is again fired in a furnace at a temperature 700 to 900. Nominal सा टेम्परेचर अब रखना है उस ग्लेजिंग को फिक्स करने के लिए। During the firing the articles become smooth and shining in appearance. ये हमारी वो चीज़ बन के सामने आ गई है। जैसे सिलिकॉन में था उसका मेथड केमिकल रिएक्शन, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, यहाँ पे सिंपल जो चीज़ है वो है। अच्छा, पहले भी आपको बताई थी कलरिंग, उसके बाद भी आप कर सकते हैं। जैसे कोई बेल बूटे बने हुए होते हैं टाइल्स पे, जो कोई और ऑर्नामेंट्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनके लिए भी, उनके ऊपर जो भी बे, बेल बूटे बनाए जा रहे हैं वो बाद में भी बनाए जा सकते हैं। शुरू में अगर आप कलर करना चाहें तो भी कर सकते हैं, और उसके लिए वही हम मेटल ऑक्साइड्स जो है वो इस्तेमाल करते हैं ट्रांजिशन मेटल्स के। ठीक है जी। और इसके बाद हैं जी इसके एप्लीकेशन या इसके जो हैं वो यूजेस। कुछ आपको अभी भी बता दी हैं। और इसके अलावा बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने सिलिकॉन की पढ़ी थी, यहाँ पे भी ऐसा ही है कि इसको भी हम जैसे पहले भी मैंने बताया कि जहाँ हमें ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करना होगा उसी ज़रूरत के मुताबिक हम इसकी रेशो जो है वो लेते हैं और वैसे ही हम इसको इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ठीक है।
अब ये इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? सबसे पहली जो चीज़ है इस्तेमाल होता है वो होता है शील्ड्स बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। जो रॉकेट्स होते हैं उनकी नोज़ल्स बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात, दूसरा जो इसका इस्तेमाल है वो जो हमारी गाड़ियों में ब्रेक्स होती हैं, क्लचेस होते हैं, उनके बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। और जहाँ पे नॉन लुब्रिकेंट बेरिंग होते हैं, यानी कि आपको उनको ग्रीस नहीं करना पड़ता बार बार, उन जगहों पे इस्तेमाल, उन जगहों पे इस्तेमाल किया जा सकता है इनको, जहाँ पे आपको लुब्रिकेंट ना इस्तेमाल करना हो, ठीक है, मशीन वगैरह के अंदर। इसके अलावा थर्मल इंसुलेशन के लिए इस्तेमाल इसको कर सकते हैं। एयरक्राफ्ट और स्पेस इक्विपमेंट्स जो बनते हैं उनके अंदर जो वायरिंग सर्किट्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर इस्तेमाल होता है, उनके बनाने के लिए नहीं, उनकी जो वायरिंग सर्किट्स की वायरिंग होती है उनके अंदर इस्तेमाल होता है। और इसके अलावा इसकी लैमिनेशन शीट्स भी बनती हैं जो कि प्लास्टिक को फिर आप उससे रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि प्लास्टिक की निस्बत सिरामिक जो है वो हाई टेम्परेचर तक विथस्टैंड कर सकते हैं। उसके अलावा जो है हमारी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस जो हैं इनके अंदर इस्तेमाल होता है। कंप्यूटर हो गए, मेमोरी डिवाइसेस हो गए, ट्रांसफार्मर्स हैं, स्विचेस हैं, आपके टीवी जो हैं वो हैं, उनके अंदर सारा इस्तेमाल होता है। एक और चीज़ जहाँ पे ये इस्तेमाल होता है वो है जो कटिंग टूल इक्विपमेंट्स होते हैं वहाँ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने लग गया है ये। जैसे आयरन निकल को कट करने के लिए जो है जो आले बनाए जाते हैं उनमें, ठीक है। अच्छा जी, उसके अलावा इसके जो है वो सुपर कंडक्टर होता है, इसके इस वजह से जो है वो इलेक्ट्रिकल मोटर्स में इस्तेमाल होता है। तो ये तो थी कुछ इसके इस्तेमाल एप्लीकेशंस। और अगेन वही बात ही कि वो चीज़ लिखना है जहाँ ये इस्तेमाल हो रहा है, वो ये भी फजूल में नहीं लिख देनी कि एज आ लुब्रिकेंट इस्तेमाल हो रहा है, एज आ फिलर इस्तेमाल हो रहा है, एज आ ये वो इस्तेमाल। हाँ बेशक आपकी बुक में बड़ी बड़ी दी हुई एप्लीकेशंस पूरी तफसील के साथ, उसको पहले इस चीज़ के साथ मिक्स करना है फिर हम यहाँ यहाँ इस्तेमाल करेंगे। हाँ बेशक उसको सिंपल रख लें, लेकिन बराए मेहरबानी लिखें वहीं पे जहाँ पे आप उसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं, ये इतना इंटर रिलेटेड नहीं है इसके साथ, आ, मतलब ज़रूरत नहीं है वैसे, क्योंकि जो इतना आता है उसके हिसाब से ये काफ़ी है। लेकिन केमिकल कन्वर्जन्स इसके अंदर क्या होती हैं, बेसिकली ये कोई कन्वेयंस नहीं है, ये बिल्कुल वैसा ही प्रोसेस जो है जैसा हमने सीमेंट में पढ़ा था कि सीमेंट जो है वो ड्राई होने में टाइम लेता है तो वो ड्राई होने का जो उसका सेटिंग ऑफ टाइम है वो क्या होता है, ठीक है। तो उसी हवाले से ही थी, आपको पता है उसमें भी कोई फिक्स रेशो नहीं होती, सिर्फ ये है कि वो जुड़ जाते हैं आपस में। तो यहाँ पे भी ऐसा ही है। आ, हमारे पास जो सबसे पहला जो हमने हीट किया ना किलन में, उसमें जो होंगे प्रोसीजर वो क्या है, सबसे पहला इसके अंदर है डिहाइड्रेशन, ठीक है जी। डिहाइड्रेशन आपको पता है क्या होती है, रिमूवल ऑफ वाटर, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे है कैल्सिनेशन, ठीक है। ये भी आपको पता है कैल्सिनेशन क्या होती है कि आपने जलाना है, जलाने का अमल है और उसके दौरान जो है वो छोटे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो उसमें से निकलते हैं। आम तौर पे हम कार्बन डाइऑक्साइड जो है निकलने के उसी अमल को ही जो है वो कहते हैं कि जी carbon dioxide C A C O three है, ये सी ए ओ और सी ओ टू में कन्वर्ट हो रहा है, तो ये जो है वो कैल्सिनेशन हो गई है, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीडेशन ऑफ फेरस। अच्छा, ये जब हमने ग्लास पढ़ा था तभी मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान में जो मौजूद सैंड है उस इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं होती है, उसके अंदर आयरन की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा मौजूद होती है। तो अब जो है उसमें हमने क्या करना है कि आयरन जो है उसको ऑक्सीडाइज़ करना है और उसमें से मैक्सिमम कोशिश करनी है कि निकाल दें। यहाँ वैसे इतना फ़र्क नहीं पड़ता, ग्लास की प्रॉपर्टीज़ तो सारी बातें बहुत फ़र्क पड़ती है, लेकिन फिर भी इसका जो है वो इफ़ेक्ट आएगा। तो इसलिए हमने तीसरा काम क्या करना है कि आयरन जो है उसको ऑक्सीडाइज कर देना है, F E two O three बना के जो है वो निकाल देना है, ठीक है जी। और अगला जो है वो हमारे पास है, सॉरी ये थ्री है और ये फोर आएगा, सिलिकेट फॉर्मेशन, यानी सिरामिक्स जो हैं वो हमारे पास बन के आ, आ गए हैं। अगर आपने ये जो सारी चीज़ें मैंने बताई हैं आपको, आप इनको जहन में लाएं और सोचें तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि मट्टी की बनी हुई चीज़ों से और ख़ाली सैंड की बनी हुई चीज़ों से ये चीज़ें थोड़ी डिफरेंट लुक जो है वो देती हैं, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ कोई ख़ास केमिकल रिएक्शन है नहीं क्योंकि हम पोटाश यूज़ करेंगे, फेल्सपार और लाइम यूज़ करेंगे या सोडा यूज़ करेंगे, तो हर जगह डिफरेंट जो है वो आ, हमारे पास जो है वो आएगी उसकी रेशो ठीक है? लेकिन मैं आपको स्टेप बता दिए जो स्टेप मेजरली इसके अंदर होते हैं सिरामिक्स के अंदर। नेक्स्ट टाइम हम इंशाल्लाह जो है वो पढ़ेंगे ऑर्गेनिक पॉलीमर्स ऑर्गेनिक पॉलीमर्स भी डिफरेंट हैं, जो आप पहले पढ़ चुके हैं वो नहीं है, उससे डिफरेंट है। और एक तो आपके प्रैक्टिकल में भी शामिल है और उसके अलावा जो हैं वो दो और होंगे पॉलीमर्स ठीक है? तो उसके बाद जो है वो आपका चैप्टर ये भी ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। मेरी तरफ़ से अल्लाह हाफिज़।